और ये मेरी पहली परफॉर्मेंस है जिसके लिए मैं बिल्कुल तयार नहीं हूँ तो मेरी जो समझ में आ जाएगा मैं भोल दूँगी प्यार और दिल अगर तूटे ना तो कोई मतलब है नहीं लिखने का चाहे कोई कितना भी कहले कोई मतलब है नहीं तो लेकिन आज स्टार्ड जो है वो इससे करते हैं कि एक फेज आया जब प्यार हुआ फिर एक फेज आया आपने उसे जीया फिर एक फेज आया जब दिल तूटा फिर दिल तूटने के बाद एक फेज आता है कि जब सब हो गया भाई जेल ले गया अब बात खत्म होई कम होते जा रहे हैं कि ये जो दिन बढ दिन दिन पर दिन कम होते जा रहे हैं क़। कि इन में बह कर हम बहतर होते जा रहे हैं, कि अब रास नहीं आती दुनियादारी, कि अब रास नहीं आती दुनियादारी, वफाधारी भी अब लगती है एक बिमारी, कब तक रहे विफाधार इंसान, जब वफाधारी को वैलुई नहीं है, कि अब रास नहीं आती दुनिया जोटी उमीदों के बादल छटते जा रहे हैं उनकी बारिश में बहकर हम बहतर होते जा रहे हैं और यह जो दिन बा दिन दिन पर दिन कम होते जा रहे हैं, इनके साथ हम बहतर होते जा रहे हैं. तो एक मैंने जब लिखना शुरू किया था तो सबसे पहले लिखा दूंगे. ये काफी पुरानी है, जब तयार नहीं थे लिखने के लिए जादा, तब की बात है. तो जिन्दगी का फलसफा हमने जी कर जाना आना जाना जीवन का तानाबाना जो टिक गए वो अपने जो छूट गए वो सपने जो टिक गए वो अपने और जो छूट गए वो सपने सपनों को अपना करने में अपने छूट गए कि सपनों को अपना करने में अपने छूट गए और सपने तो फिर थे सपने अब वो भी रूट गए फकर जिन्दिगी का अब ये फलसफा जिया नहीं जाता फकर जिन्देगी का ये फलसफा अब जिया नहीं जाता आने जाने का ये जहर भी अब पिया नहीं जाता कि दुनिया की हर एक महफिल में एक मेला है कि दुनिया की हर एक महफिल में एक नया मेला है और यकीन मानिये जनाब मुकमल वही है जो बस अकेला है मुझे नहीं लगता कि कोई किसी को पूरा कर सकता है वो जीवन में सिर्फ आपका साथ दे सकता है वो साथ ही हो सकता है लेकिन आपको पूर्ण नहीं कर सकता कभी तो एक शेर के साथ मैं एंड करना चाहूंगी कि मैं दर्द का ताजो तख्त हूं मैं दर्द का ताजो तख्त हूँ, मोम था कभी अब सख्त हूँ, ना मुम्किन है अब लोटना मेरा, मुझमें अब मैं गुजरा वक्त हूँ कर्ख भा वक्त हूँ, लिसी ट्र चूँड़ मैं झालट जजरा वक्त हूँ, य॥ल कर वक्त हूँ, फग्त हूँ अजितास। झाल झाल